मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यवाणी की पंचांग के साथ में। तो दिन है रविवार का, तारीख है 2 जून 2024, ज्येष्ठ कृष्ण एकादशी पर चंद्रमा मीन राशि और रेवती नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 7, शुभ रंग रहेगा सिलेटी, शुभ दिशा रहेगी ईशान, राहु काल रहेगा शाम को पाँच बजकर इकतीस मिनट से लेकर के शाम को सवा सात बजे तक का दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा। सुबह दस बजकर बावन मिनट से लेकर के दोपहर को बारह बजकर उन्नीस मिनट तक। विशेष क्या है, वर्धमान योग है और इस दिन विशेष रूप से अचला और अपरा एकादशी मनाई जाएगी। इसको अचला एकादशी भी कहते हैं और अपरा एकादशी भी कहते हैं। और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी अचला और अपरा एकादशी से ही जुड़ा हुआ है। उसकी पूरी का जानकारी देंगे, उसके लिए राशिफल को आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यवाणी के राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरिस के साथ में। मेष राशि वालों, ज़रूरतमंदों की मदद करेंगे, घरेलू काम आसानी से पूरे होंगे, बुजुर्गों की सलाह से कारोबारी लाभ होगा, परिवार में शुभ कार्यों की योजना बनाएंगे। उपाय ये करेंगे किसी गरीब को लाल कपड़ा दान करें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। योजनाबद्ध तरीके से काम करेंगे, मनोबल में कमी आएगी, नए लोगों से भेंट होगी, संतान के प्रति कर्तव्य पूरा करेंगे, दोस्तों से कर्ज लेना पड़ सकता है। उपाय ये करेंगे घर के केंद्र में दीपक जलाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। मन में उलझन रहेगी, स्थिर होकर फैसले लें, व्यापार में साझेदारी से लाभ होगा, कारोबारी विकास के प्रस्ताव मिलेंगे, खरीदारी पर खर्चा भी होगा। उपाय ये करेंगे लाल रंग के पेन का इस्तेमाल करें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कारोबार में उतार चढ़ाव रहेगा, आर्थिक स्थिति डामाडोल रहेगी, तनाव महसूस करेंगे, बुजुर्गों की मदद से राहत मिलेगी, खर्चों में बढ़ोतरी होगी। उपाय ये करेंगे पूजा घर में लाल फूल चढ़ाएं, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। व्यापार में लाभ होगा, अजनबियों पर भरोसा करने से बचें, धोखाधड़ी के योग हैं, दाम्पत्य में मनमुटाव की संभावना है, छात्रों की पढ़ाई बेहतर रहेगी। उपाय ये करें कि गेहूं के दाने तिजोरी में रखें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। छठी राशि कन्या यानी वर्गो की बात करेंगे। कारोबारी स्थिति अच्छी रहेगी, व्यवहार से लोग, व्यवहार की लोग तारीफ करेंगे, व्यापार में नए सौदे लाभ देंगे, भाई बहन से विवाद के योग हैं, शांत बने रहें। उपाय ये करें कि तांबे के लोटे से पानी पिएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। नई घरेलू जिम्मेदारी मिलेगी, परिजन फैसले का विरोध कर सकते हैं, सतर्कता से लिए गए फैसले सफल रह सकते हैं, दूसरों के काम में दखलंदाजी देने से बचें। उपाय ये करें कि घर की पूर्व दिशा में दीपक जलाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। मेहनत का फल मिलेगा, छात्रों यात्रा के योग हैं। छात्र सफल रहेंगे, लेन देन सफल रहेगा, छात्रों की पढ़ाई में सफलता मिलेगी उन्हें। पुराने घरेलू विवादों से परेशान रहेंगे। उपाय ये करेंगे किसी भिखारी को गुड़ दान करें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। व्यापार में विकास के लिए कर्ज लेना पड़ सकता है, मन को शांत रखें, पैतृक संपत्ति संबंधित मामले निपटेंगे, संतान के सेहत की चिंता रहेगी, पेट के रोग परेशान करेंगे। उपाय ये करेंगे किसी गरीब को सेब दान करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। घरेलू काम पूरे होंगे, व्यवहार चिड़चिड़ा रहेगा, मन में उथल पुथल रहेगी, संपत्ति संबंधित विवादों के योग हैं, लंबित काम में मित्र मदद देंगे। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में लाल फूल चढ़ाएं, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। सेहत सुधरेगी, परिजन आ, की मदद करेंगे, संपत्ति में निवेश करेंगे, आर्थिक मसले सुलझेंगे, मित्रों के साथ में पार्टी करेंगे, प्रेम जीवन अशांत रहेगा। उपाय ये करें कि बरगद के पेड़ पर जायफल चढ़ाएं, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। बड़ा कारोबारी लाभ होगा, घरेलू काम पूरे होंगे, रिश्तेदारों से मतभेद रहेंगे, नेत्र विकार परेशान करेंगे, शाम जीवन साथी के साथ में बिताएंगे। उपाय ये करें कि पूर्वमुखी होकर पूजा पाठ करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो दुर्भाग्य से मुक्ति दिलवाएगा। देखिए खास दिन है, ये दिन है अचला और अपरा एकादशी का, ये दोनों का एक ही नाम है। अचल मतलब अडिग और अपरा मतलब अपार। तो इस जो एकादशी है उसके रिजल्ट्स, उसके जो फल हैं वो अपार हैं और ये अडिग एकादशी है। और आज आपको बताएंगे दुर्भाग्य से कैसे मुक्ति दिलवाएंगे नारायण भगवान विष्णु। तो क्या करेंगे, दुर्भाग्य से मुक्ति पाने के लिए भगवान विष्णु का पूजन करें और भगवान विष्णु पर लाल, पीला और सफ़ेद फूल चढ़ाकर उसे जल प्रवाह कर दें। जानते हैं क्यों तीन फूल क्यों? क्योंकि त्रिविक्रम एकादशी कही गई है, त्रिविक्रम। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करेंगे। मंत्र है ओम त्रि जगन्नायकाय नमः, ओम त्रि जगन्नायकाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, दुर्भाग्य से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय। एपिसोड नंबर वन, रविवार दो जून।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।